हेलो एवरीवन, दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं व्हाट इज Allium negianum. तो Allium negianum के बारे में बात करेंगे। ये जो विषय है अभी न्यूज़ में है, चर्चा में क्यों है और क्या खास बातें हैं, इसको हम देख लेते हैं। अगर आप ध्यान से देखिए, ये है हमारा Allium negianum. ये एक प्लांट है, ये क्या है, एक पौधा है। अब एग्जाम में क्वेश्चन कैसे आएंगे उसके लिए समझ लेते हैं। ये बेसिकली प्लांट हमें मिला कहाँ है, ये पौधा हमको मिला है Uttarakhand. Uttarakhand में ये हमारे को जो प्लांट है ये मिला है। वो कहते हैं ये जो पौधा है ये आपका बेसिकली जो प्रजाति है किसकी, जो हमारे staple फूड होते हैं, staple फूड मीन खाद्य पदार्थ। ओके, जैसे ऑनियन हो गया, garlic हो गया, ऑनियन मीन प्याज, garlic मीन लहसुन। ओके, इसकी प्रजाति में ये हमारा पौधा आता है, ये आपने ध्यान रखना है। और साथ में खास बात क्या है, ये पौधा है, पौधा मिल तो 2019 में गया था। ओके, अगर इस पौधे की बात करूं, ये पौधा हमें 2019 में मिल गया था, लेकिन क्वेश्चन है सर अभी न्यूज़ में क्यों आया? अभी न्यूज़ में इसलिए आया है क्योंकि इसको जो नाम दिया गया that is Allium negianum, वो नाम अभी दिया गया। ओके, ये नाम ऐसा क्यों दिया गया? बेसिकली यहाँ पे नेगी, ओके, ये मिस्टर नेगी जी हैं, ये क्या है, ये साइंटिस्ट थे, इनकी मृत्यु हो चुकी है। तो इस साइंटिस्ट के नाम पर इनका पूरा नाम है डॉक्टर Kuldeep Singh Negi. ओके, ये क्या थे बेसिकली आईसीआर इस संस्था में वैज्ञानिक थे। तो इनके कोलीग ने जो ये प्लांट प्रजाति मिली है इनके नाम पे इस प्लांट को वो नाम दिया। ये आपने ध्यान रखना है। 2019 में डिस्कवरी होगी तो साइंटिस्ट जो है आपके डॉक्टर अंजुला पांडे, आईसीएआर है, जो आईसीएआर संस्था है ये हमारे देश के प्रमुख संस्था जो इस क्षेत्र में इसका अच्छा खासा नाम है, तो डॉक्टर अंजुला पांडे जी हो गए। और इसके अलावा के माधव राय, और इसके अलावा आपके एस राजकुमार और पवन कुमार मालव। तो ये वो व्यक्ति हैं जिन्होंने इस पौधे का डिस्कवरी किया था 2019 में। ओके, तो इसके बारे में ध्यान रखिएगा। और नाम चेंज किया गया इनका, डॉक्टर Kuldeep Singh Negi के नाम पे इस पौधे का नाम रखा गया, ये आपने ध्यान रखना है। अब थोड़ी सी कुछ और बातें कर लेते हैं, अगर थोड़ा सा डीप में जाए, थोड़ी साइंटिफिक विचारधारा से बात करें, जो Allium है ये प्रजाति है, किस प्रजाति, ये है आपका इमेरिलिडेसी। इमेरिलिडेसी इस प्रजाति का जो पार्ट है ये आपने ध्यान रखना है। और साथ में अगर बात करते हैं किस प्रकार का मौसम अनुकूल होता है, तो ये प्रजाति है ये कुदरती नेचुरल तौर पे ड्राई सीजन में आपका उगने में आती है। Okay, mostly northern hemisphere, northern hemisphere क्या होता है, उत्तरी गोलार्ध, उत्तरी अर्धगोला। अगर ये हमारी पृथ्वी है, हमें पता है भूमध्य रेखा है, इसको दो बराबर हिस्सों में बांटती है। ऊपर का जो हिस्सा होता है इसे बोलते हैं नॉर्थन हेमिस्फीयर, नीचे वाला बोलते हैं साउथर्न हेमिस्फीयर। तो कह रहे हैं नॉर्थन हेमिस्फीयर है ये, वहां पे ये प्रजाति पाई जाती है। नॉर्मली साउथ अफ्रीका हो गया, वहां पे तो मिलती है ये प्रजाति, लेकिन इसके अलावा अब ये हमारे इंडिया में खासकर जो हिमालय रेंज है, हिमालय माउंटेन्स में, वहां पे ये प्रजाति मिल गई है। तो ये बातें आपने ध्यान रखनी है। और इसके अलावा और ख़ास बातें क्या है, ये मैं डिस्कस कर चुका हूं आपके साथ। अब इस पे आइए कि बात करते हैं डिस्ट्रीब्यूशन। डिस्ट्रीब्यूशन का मीनिंग है कि किस क्षेत्र में ये फैली हुई है। अगर डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें तो आप याद रखिएगा इंडिया में आपने हिमालय में वेस्टर्न हिमालय, ऐसा नहीं है कि ईस्टर्न हिमालय में नहीं मिलती, मिलती ईस्टर्न हिमालय में भी है, लेकिन जो मेजर पार्ट है 85% जो हिस्सा है वो आपका इसी प्रजाति का आपको वेस्टर्न हिमालय में मिल जाएगा। ओके, Uttarakhand इसी का हिस्सा बन जाता है। ओके, तो ये ध्यान रखिएगा। इसके अलावा अगर ऊंचाई की बात करें, देखो हर एक वनस्पति का ऊंचाई के हिसाब किताब होता है। जैसे आपने सुना होगा अल्पाइन, तो अल्पाइन जो होते हैं ना, अल्पाइन एक तरह की जो घास होती है ये आपको ठंडे इलाके में ऊंची हाइट पे पाई जाती है। तो समझिएगा इसके लिए जो ऊंचाई है सी लेवल, समंदर तल से 3000 से लेके 4800 तक इसकी ऊंचाई होती है। यहाँ पे ये हमारा पौधा मिलता है, नंबर एक। और दूसरी बात क्या है, ये क्या लिखा है, खुले घास के मैदानों में, ओके, नदी के किनारों रेतीली मिट्टी, ओके। इसके अलावा अल्पाइन घास के मैदान है, यहाँ पे ये आपको वनस्पति मिलेगी। जो हमारा अल्पाइन जो है ना, जो बताया जो अल्पाइन फॉरेस्ट, जो आपका अल्पाइन घास के मैदान है, वहां पे ये वनस्पति अपने को मिलेगी। ओके, साथ में क्या बताया गया कि वेस्टर्न हिमालय, ये बात आपने ध्यान रखनी है, एग्जाम में हमारे इसके ऊपर ही क्वेश्चन बन सकते हैं। ओके स्टूडेंट, बाकी बताना चाहेंगे अगर बैंक बात करते हैं, SSC की बात करें, वहाँ पे एग्जाम में क्वेश्चन बिल्कुल सीधा आएगा। सीधा क्वेश्चन क्या पूछेंगे कि डिस्कवरी हुई है, ये क्या है, प्लांट है, किस प्रजाति से, वो बता चुके हैं, कहाँ डिस्कवरी हुई, Uttarakhand, किसके नाम पे इसको ये नाम दिया गया, तो उनका नाम बोलिएगा मत, डॉक्टर कुलदीप जी थे, Kuldeep Singh Negi, तो ये आपने बोलना नहीं है। बाकी स्टूडेंट एक बात कहना चाहेंगे, हमारे डिफरेंट डिफरेंट कोर्स चल रहे हैं, जो स्टूडेंट इसमें इंटरेस्टेड है, चाहते हैं तो मिल सकता है। तो रिकॉर्डिंग लेक्चर है हमारे पास, ऑलरेडी रिकॉर्ड किया हुआ है हमने, चौबीस twenty four into seven hour, मतलब चौबीस घंटे जब मर्जी देखिए, कोई चक्कर नहीं है, पूरा हफ्ता। इस कोर्स के जो ज्वाइन करने के लिए करना क्या है, आप हमारा जो ऐप है उसको डाउनलोड कीजिए, जो हमारी ऐप है उसको डाउनलोड कर लीजिए, इस पर आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। ठीक है स्टूडेंट, आज के लिए इतना काफ़ी है। बाकी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। चलिए आज के लिए इतना काफ़ी है। थैंक यू सो मच, धन्यवाद।